हालात की थी और उन्नीस सौ चौरानवे में मेरा जन्म हुआ। मेरे पापा का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था, बस दादी के पेंशन पे ही पलते थे। तो जब मेरा जन्म हुआ 94 में 16 अक्टूबर को जला के रख दिया गया था। और मेरी माँ, मेरी जो माँ है वो चली गई थी बाहर अपना मतलब फ्रेश होने के लिए, मुंह हाथ धोने के लिए, मॉर्निंग का समय था। और मेरी मामी उससे कह के गई थी कि आप।
तो hi guys, welcome back my YouTube channel. तो गाइस I hope कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और काफ़ी लोगों का क्वेश्चन है कि muniya Basfor 111 जो है उनका स्टोरी जो है वो झूठी स्टोरी है और जानबूझ के वो स्टोरी सुनाती हैं व्यू पाने के लिए। तो मैं सोचा क्यों ना यार इस पे एक, इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाया जाए। और काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई तुम तो चैनल मैनेज करते हो उनका, तुमको तो बहुत कुछ जानकारी, तुम एक बार मिले भी हो, तुमको जानकारी कुछ होगा, तुम बताओ कि क्या सच्चाई है। तो मैं सोचा क्यों ना यार इस पर एक स्पेशल वीडियो बनाया जाए। तो चलिए आपको एक छोटा सा पहले क्लिप दिखाता हूँ, वो क्लिप देख लीजिए, उसके बाद से मैं आपको लास्ट में बताऊँगा क्या है सच्चाई।
विस्तार में जिन लोगों ने अभी तक नहीं सुना और जिन लोगों ने मेरे लाइफ स्टोरी का ब्लॉग नहीं देखा, मैं उनको बता दूं कि मेरे साथ एक हादसा हुआ था। मेरे आ, क्या कहूँ, मेरी जो दादी थी वो बहुत ही पुराने ख्यालात की थी। और उन्नीस सौ चौरानवे में मेरा जन्म हुआ। मेरे पापा का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था, बस दादी के पेंशन पे ही पलते थे। तो जब मेरा जन्म हुआ 94 में 16 अक्टूबर को, तो दादी को ऐसा था कि बेटी क्यों हो गई, बेटी नहीं चाहिए। तो उन्होंने साफ लफ्ज़ों में आ, कहा कि बेटी हुई है, मैं इसका खर्च नहीं उठा सकती, तो तुम लोगों की बेटी है, तुम लोग जानो, मेरे माँ बाप को कहा, और तुम लोग प्लीज़ यहाँ से निकल जाओ। उन्होंने ऐसा करके विड्रॉ कर दिया अपने घर से मेरे माँ बाबा को और मुझे निकाल दिया। और उस दौरान मेरे माँ बाप मुझे लेके चले गए मेरे मामा के घर। और मेरे मामा के घर में जाने के बाद कुछ दिन अच्छे से गुजरे। और जब मैं तेरह दिन की बच्ची थी, जब तेरहवां दिन आया मेरी ज़िंदगी का, वो मेरी ज़िंदगी के उन पलों का, उन बच उस बचपन का आखिरी दिन था। मतलब तेरहवीं कहूँगी मैं, मेरी उस खुशियों की तेरहवीं हो गई थी उस दिन, जब ऐसा हुआ था कि मुझे मालिश करके उस दिन, उस दिन भी संडे का दिन था और मेरा जब जन्म हुआ था उस दिन भी संडे ही था, और जिस दिन ये घटना हुई उस दिन भी संडे था। तो संडे के दिन मुझे तेल तेल वेल लगा के अच्छे से मालिश वालिश करके मुझे सुला दिया गया था। और उस दौरान लाइट बहुत कम हुआ करती थी, किसी किसी के घर पे हुआ करती थी। तो हमारे मामा के यहाँ भी लाइट थी और लाइट उस दौरान चली गई थी। तो जब लाइट चली गई थी तो वहाँ पे मुझसे कुछ दूरी पे, करीबन एक डेढ़ मीटर की दूरी पे एक केरोसिन ऑयल तेल का दिया, एक दिया जिसमें केरोसिन ऑयल तेल पहले मिलता था ना, जिसे हम ढीबरी कहते हैं, तो वो दिया जला के रख दिया गया था। और मेरी माँ, मेरी जो माँ है वो चली गई थी बाहर अपना मतलब फ्रेश होने के लिए, मुंह हाथ धोने के लिए, मॉर्निंग का समय था। और मेरी मामी उससे कह के गई थी कि आप ज़रा बच्ची का ख्याल रखना, मैं आती हूँ। तो उस दौरान अब मामी का भी बेटा था, एक डेढ़ साल का बेटा था, मेरा बड़ा भाई होगा, वो डेढ़ साल का बेटा था। तो वो आया और मामी को कुछ काम आ गया तो वो बस कहते ना कि नज़र हटी और दुर्घटना घटी, तो मेरे साथ ये होने वाला ही था। तो मामी बस चंद चंद लम्हों के लिए वो वहाँ से उठ के चली गई। इतने में वो आया, डेढ़ साल का बच्चा, वो आया मेरे सामने और मुझे खिलाने के लिए या क्या करने के लिए भगवान जाने। जब उसे मेरा चेहरा नहीं दिखा, उसने वो मिट्टी के तेल का दिया उठाया और मुझे देखने के लिए मेरे पास गया। इतने में क्या हुआ, वो दिया स्लिप्ड होके उसके हाथ से सीधे मेरे ऊपर गिरा और मैं करवट बदल के सोई थी लेफ़्ट साइड करके, तो राइट साइड का जो ये हिस्सा है आप देख रहे हैं वो उसी में, मतलब वो तेल गिरने की वजह से वो जल गया और मेरा राइट हैंड जो है वो भी जल गया। तो वो राइट हैंड मेरा कम से कम सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जल गया था। पर डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से डॉक्टर ने क्या किया था, उसे एक तो वो मेरा ट्रीटमेंट नहीं करना चाहते थे, वो सोच रहे थे कि इसे बचा के कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये ऐसे जल गई है, इसका ना आँख है ना कुछ भी ठीक है, तो इसको जी के क्या फ़ायदा। बट घर वालों ने बहुत रिक्वेस्ट की कि इसकी ज़िंदगी और मौत ऊपर वाले के हाथ में, बस आप ट्रीटमेंट कीजिए। तो उन्होंने जैसे तैसा मेरा ट्रीटमेंट चालू किया, बट उन्होंने अपनी लापरवाही बरती या क्या क्या किया, मैं क्या कहूँ इसको, कि उन्होंने जले हुए हाथ को बैंडेड कर दिया, जो कि नहीं करना चाहिए था। उन्होंने बैंडेड किया और बैंडेड करने के पंद्रह दिन बाद क्या हुआ, इसको तो कभी बैंडेड करने के बाद इसे तो कभी ड्रेसिंग भी नहीं करते थे, इसकी इसकी बैंडेड को कभी चेंज भी नहीं करते थे, ड्रेसिंग भी नहीं करते थे, दवाई वगैरह स्पीड भी नहीं करते थे। इस वजह से वो अंदर अंदर सड़ने और गलने की वजह से वो टूट के गिर गया, मतलब एल्बो के नीचे से वो टूट के गिर गया, सड़ के गल के निकल गया, आधे हिस्सा कोहनी इससे नीचे गिर गया। तो उसी में मेरा राइट हैंड भी चला गया और मेरे चेहरे की जो यह हालत देख रहे हैं उसी से हो गई। तो यही इन शॉर्ट यही कहानी है।
तो गाइस आप वीडियो में देखें ही muniya Basfor के साथ कैसे घटना घटी है, जो कि बचपन में जब वो छोटी थी तब एक घटना उनके साथ घटी है। और काफ़ी लोग कहना है कि एक कहानी झूठी है और एक कहानी अपने आप से बना के वो बोलती हैं। तो भाई जो बंदा भी बोल रहे हैं भाई, हो सकता है भाई उन, उनके बारे में जानकारी ना हो और हमारी वीडियो देखने के बाद शायद अब उनको पता चल गया होगा कि क्या है उनको सच में स्टोरी क्या है। और मैं और बता देता हूँ आपको कि जब मैं उनके घर भी गया था तो उनके मम्मी से मेरी पर्सनली बात भी हुई थी और भी लोगों से मेरी पर्सनली बात हुई थी इस बारे में कि कैसे घटना ये घटी है। तो जो muniya Basfor वीडियो में बताई है, यही बात है, वो बचपन में ही इनके साथ एक घटना घटा है, ये सच्चाई है। और ऐसा नहीं है कि वो हर वीडियो में अलग-अलग बताती हैं, हर वीडियो में एक ही बात बोलती हैं, जैसे क्लिप में बोली हुई है बचपन में घटना घटा हुआ है, कैसे घटा है, यही हर चीज़ हर वीडियो में बताती हैं वो कि, कि ऐसे मेरे साथ घटना घटी है। और भगवान ना करे कि यार किसी के साथ भी ऐसा घटना घटे। तो और आपको किस टॉपिक पे वीडियो देखना है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं बहुत ही जल्द एक अच्छे ब्लॉग के साथ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।